नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका आपके अपने YouTube channel ShivaOnlineClasses में। दोस्तों आज की इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं उत्तर प्रदेश लेखपाल भर्ती 2020 के बारे में। तो दोस्तों जैसा कि आप सभी के लिए पता होना चाहिए कि लेखपालों के उत्तर प्रदेश में करीब 5200 पदों पर भर्ती का प्रस्ताव जो है वो डिपार्टमेंट के द्वारा तैयार कर लिया गया है। उसके बाद में दोस्तों मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ जी का भी इस भर्ती के लिए हरी झंडी मिल चुकी है। तो दोस्तों इस वीडियो में मैं आपके लिए बताने वाला हूं कि यहाँ पर जो लेखपाल का जो सिलेबस होगा वो क्या होगा, आप इसमें अप्लाई कैसे कर पाएंगे। और सबसे बड़ी बात मैं आपके लिए बता देना चाहता हूं कि यहाँ पर दोस्तों जो इस बार भर्ती होगी वो एकदम बिल्कुल बिना इंटरव्यू के होगी। तो इस भर्ती के लिए आपको कोई भी इंटरव्यू देने की आवश्यकता नहीं होगी, केवल आपके एक रिटन एग्जाम होगा और उसके बाद में मेरिट के आधार पर आपका जो है वो चयन हो जाएगा। तो आपके पास में है लेखपाल बनने का बहुत ही सुनहरा मौका। तो चलिए दोस्तों वीडियो शुरू करने से पहले मैं आपसे रिक्वेस्ट करना चाहूँगा कि अगर आपने अभी तक हमारे YouTube channel ShivaOnlineClasses को सब्सक्राइब नहीं किया है तो हमारे YouTube Channel को सब्सक्राइब कर लें और साथ ही बेल आइकन को भी प्रेस कर लें, जिससे आने वाली वीडियो की नोटिफिकेशन आप तक पहुंचते रहे। क्योंकि दोस्तों आप हमारे चैनल पर पाएंगे उत्तर प्रदेश लेखपाल भर्ती से जुड़ी पल पल की खबर और यहाँ पर आपके लिए जो कोर्स होगा, आपका सिलेबस होगा, वो भी कंप्लीट कराया जाएगा। तो उम्मीद करता हूँ आपने चैनल को सब्सक्राइब कर लिया होगा। तो चलिए दोस्तों स्टार्ट करते हैं आज की वीडियो। तो सबसे पहले हम बात करते हैं दोस्तों कुछ इंपॉर्टेंट पॉइंट्स के बारे में जो UPSSSC लेखपाल 2020 के एग्जाम से संबंधित हैं। तो रिक्रूटमेंट यहाँ पर है दोस्तों UPSSSC लेखपाल 2020। तो UPSSSC की फुल फॉर्म होती है दोस्तों Uttar Pradesh subordinate service selection commission. तो नेम ऑफ द ऑर्गेनाइजेशन भी यही है UPSSSC। और उसके बाद में यहाँ पर जो टोटल वैकेंसीज होंगी मैं आपको पहले ही बता चुका हूँ। टोटल वैकेंसीज होंगी यहाँ पर दोस्तों बावन सौ प्लस, मतलब 5200 से ज़्यादा वैकेंसीज पर यहाँ पर भर्ती होने वाली है। जॉब लोकेशन होगी आपकी उत्तर प्रदेश, मतलब उत्तर प्रदेश में ही आपकी जो है वो जॉब लोकेशन होगी। एप्लीकेशन प्रोसेस होगी दोस्तों आपकी ऑनलाइन। तो इस भर्ती के लिए आप ऑनलाइन एप्लीकेशन प्रोसेस कर सकते हैं। एग्जाम मोड होगा आपका ऑफलाइन रिटन एग्जाम। जैसे कि मैं आपको पहले भी बता चुका हूँ, इस बार उत्तर प्रदेश लेखपाल की जो भर्ती होने वाली है उसमें कोई भी किसी भी प्रकार का इंटरव्यू नहीं होगा, केवल आपका केवल और केवल लिखित परीक्षा यानी कि रिटन एग्जाम होगा। और रिटन एग्जाम में जो भी कैंडिडेट्स क्वालिफाई कर जाएंगे वो उनके पास में जो मौका होगा उत्तर प्रदेश लेखपाल में भर्ती होने का। तो दोस्तों उत्तर प्रदेश लेखपाल की जो ये भर्ती होने वाली है उसकी ऑफिशियल साइट होगी आपकी U P S S S C dot government dot in. तो आप यहाँ पर जाकर नोटिफिकेशन के लिए चेक कर सकते हैं। तो दोस्तों चलिए आगे बढ़ते हैं वीडियो में। यहाँ पर एक पेपर की कटिंग मुझे मिली हुई है जिसको मैं आपको पढ़ के बता देना चाहता हूँ। तो सबसे पहले दोस्तों आप देख रहे होंगे लेखपालों के बावन सौ पदों पर भर्ती का प्रस्ताव तैयार। ये बात मैं आपको पहले ही बता चुका हूं कि बोर्ड और ये जो डिपार्टमेंट है राजस्व विभाग, इसके द्वारा बावन सौ पदों पर भर्ती का प्रस्ताव तैयार कर लिया गया है और उत्तर प्रदेश के मुख्यमंत्री श्री योगी आदित्यनाथ जी की भी हरी झंडी मिल चुकी है। तो यहाँ पर मैं आपको कुछ पढ़ के बता देना चाहता हूँ इंपॉर्टेंट पॉइंट्स। दोस्तों पहली बार बिना इंटरव्यू के भर्ती होगी, जल्द UPSSSC को भेजा जाएगा प्रस्ताव।
तो यहाँ पर दोस्तों ये अमर उजाला पेपर की जो है कटिंग लेकर आया हूँ मैं आपके लिए। प्रदेश सरकार राजस्व विभाग में लेखपालों के रिक्त करीब बावन सौ पदों पर भर्ती की तैयारी कर रही है। लंबी प्रतीक्षा के बाद सभी जिलों से रिक्तियों का आरक्षण सहित ब्यौरा राजस्व परिषद को मिल गया है। तो दोस्तों ये बहुत ही दिनों से भर्ती होने वाली थी, तो इसके लिए जो सरकार ने, उत्तर प्रदेश गवर्नमेंट ने राजस्व विभाग से उनके रिक्त पदों का ब्यौरा मांगा था वो उनके लिए मिल चुका है। और इसी महीने भर्ती प्रस्ताव अधीनस्थ सेवा चयन आयोग यानी कि UPSSSC को भेजने की तैयारी है। तो यहाँ पर जो कितनी वैकेंसीज किस डिस्ट्रिक्ट में, किस जिले में खाली थी लेखपालों की, उनका जो ब्यौरा मांगा था राज्य सरकार ने वो उनके लिए पहुंच चुका है। तो भर्ती बहुत ही जल्दी होने वाली है दोस्तों। राजस्व विभाग में लेखपालों के करीब बावन सौ पदों पर रिक्त बताए जा रहे हैं। कई बार यह बात सामने आ चुकी है कि पद रिक्त होने से कार्यरत कर्मियों को अधिक क्षेत्र में काम करना पड़ता है। इससे सरकार की तय सीमा में काम करने का मुहिम भी प्रभावित हो रही है। मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ ने पिछले ढाई वर्ष में राजस्व परिषद की कई बैठकों व कार्यक्रमों में लेखपालों के रिक्त पदों पर भर्ती के निर्देश दिए, मगर बीच में परिषद के अफसरों ने काम को महत्व नहीं दिया और सीएम का निर्देश महीनों तक फाइलों में पड़ा रहा। तो इससे दोस्तों ये है कि उत्तर प्रदेश के जो मुख्यमंत्री हैं उन्होंने बहुत ही बार लेखपाल की भर्ती के लिए बोला था, लेकिन बीच में जो अधिकारी थे जिन्होंने इसको ठंडे बस्ते में डाल दिए। लेकिन योगी सरकार अभी काफ़ी एक्शन में है, ये भर्ती बहुत ही जल्दी होने वाली है। तो कुछ दिन पहले ही परिषद ने जिलाधिकारी व मंडल आयुक्तों को जिलों में रिक्त पदों का ब्यौरा आरक्षण के ब्यौरे के साथ प्राथमिकता पर उपलब्ध कराने का निर्देश दिया गया था। तो यहाँ पर जो ब्यौरा था वो डिपार्टमेंट के लिए डिपार्टमेंट ने भेज दिया है राज्य सरकार के लिए, तो वहाँ से जल्दी से जल्दी आपके लिए इस भर्ती की नोटिफिकेशन के लिए मिल सकती है। तो यहाँ पर परिषद के एक अधिकारी ने बताया कि जिले से रिक्त पदों का ब्यौरा आ गया है, भर्ती प्रस्ताव को अंतिम रूप दिया जा रहा है, जल्द ही इसे अधीनस्थ सेवा चयन आयोग को भेज दिया जाएगा। पहली बार लेखपालों की भर्ती जो होगी वो बिना इंटरव्यू के केवल लिखित परीक्षा के जरिए होगी। तो दोस्तों यहाँ पर बहुत ही अच्छी बात है कि आपकी जो भर्ती होने वाली है वो इस बार कोई भी इंटरव्यू नहीं होगा, आपका केवल लिखित परीक्षा होगी। तो दोस्तों यूपी लेखपाल भर्ती की पल पल की खबर पाने के लिए हमारे YouTube channel ShivaOnlineClasses को सब्सक्राइब जरूर करें। और दोस्तों मेरी जो नेक्स्ट वीडियो आने वाली है उत्तर प्रदेश लेखपाल से संबंधित, जिसको पार्ट सेकंड हम बोलेंगे, तो उसमें मैं आपके लिए बताऊंगा कि इस भर्ती से जुड़े जो भी सिलेबस होगा उसके बारे में, क्योंकि दोस्तों आपको शायद पता नहीं होगा ये कि सिलेबस में इस बार बहुत बड़ा बदलाव भी किया गया है। जैसे ही इस भर्ती से इंटरव्यू को निकाल दिया गया है कि बिना इंटरव्यू के केवल लिखित परीक्षा के आधार पर ही चयन होगा, तो इसके लिए दोस्तों क्या किया है राज्य सरकार ने कि जो सिलेबस है इसमें बहुत बड़ा बदलाव किया गया है। तो सिलेबस क्या होगा उसके लिए आप चैनल को सब्सक्राइब कर लें, जल्द ही अगली वीडियो आएगी जिसमें मैं फुल सिलेबस बताऊंगा। तो चलिए दोस्तों कल फिर मिलेंगे एक नई वीडियो के साथ में। उम्मीद करता हूं आपने चैनल को सब्सक्राइब कर लिया होगा। Thank you for watching. जय हिंद, जय भारत।